तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिनेश, स्वागत है आपका Dv Tech India YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपने नए राशन कार्ड के लिए आवेदन किया है तो आप अपने मोबाइल से घर बैठे कैसे चेक करेंगे कि आपका naya ration card बना है या नहीं। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ आधार नंबर डालकर आप पता कर पाएंगे कि आपका naya ration card बना है या नहीं। जानने के लिए आज के इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे आपसे, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों आपको अपना राशन कार्ड चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आपको डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च में लिखना है राशन कार्ड। यहाँ पर आपको सिंपली राशन कार्ड लिखकर सर्च कर देना है। जैसे ही आप राशन कार्ड लिखकर सर्च करेंगे, यहाँ पर फर्स्ट में ही आपको ये ऐप देखने को मिल जाएगा, मेरा राशन, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा इशू किया गया है। तो आपको इस मेरा राशन नाम के ऐप को डाउनलोड कर लेना है। चाहे तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसे डाउनलोड कर लेने के बाद इसे आपको ओपन करना है, जो कि हमने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है। चलिए इसे ओपन करते हैं। जैसे आप इसे ओपन करेंगे, कुछ परमिशन मांगेगा जिसे आपको अलाउ कर देना है। परमिशन अलाउ कर देने के बाद इस ऐप का होम स्क्रीन आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। होम स्क्रीन में ही यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि रजिस्ट्रेशन, नो your entitlement, यहाँ पर near by ration shop, ration shop, यहाँ पर आप अपने आसपास की राशन शॉप भी ट्रैक कर सकते हैं, लोकेशन चेक कर सकते हैं। तो हमें पता करना है कि हमारा जो कि हमने नए राशन कार्ड के लिए आवेदन किया है वो बना है या नहीं। उसके लिए यहाँ पर सिक्स नंबर पे ऑप्शन दिया गया है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो आपको इसी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट में यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं राशन कार्ड चेक करने के लिए। यहाँ पर राशन कार्ड नंबर और आधार नंबर। तो हमने नए राशन कार्ड के लिए आवेदन किया है, अभी हमारे पास राशन कार्ड नंबर तो है नहीं। हमने जिस आधार कार्ड के साथ आवेदन किया है वो आधार नंबर हमारे पास है। तो यहाँ पर हम आधार नंबर को सिलेक्ट करेंगे सबसे पहले। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल लेना है। आप अपना या फिर आपने जिन भी पारिवारिक सदस्यों के साथ नए राशन कार्ड के लिए आवेदन किया है उनमें से किसी का भी आधार नंबर यहाँ पर डाल सकते हैं और चेक कर सकते हैं राशन कार्ड बना है या नहीं। चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर डाल लेते हैं। आधार नंबर डाल लेने के बाद अब यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप आधार नंबर डालकर सबमिट करेंगे, अगर आपका राशन कार्ड बन चुका होगा तो आपको इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपका होम स्टेट देखने को मिल जाएगा, होम डिस्ट्रिक्ट, स्कीम नाम और आपका राशन कार्ड नंबर। जो कार्ड नंबर यहाँ पर जो है ये आपका राशन कार्ड नंबर है। यहाँ पर E P F P S I D देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर बेनिफिशरी विद डुप्लीकेट नो, यहाँ पर I M P D S yes, eligibility yes दिखा रहा है। तो यहाँ पर आपका राशन कार्ड बना है या नहीं ये आपको पता लग जाता है। अगर आपका बन चुका है तो यहाँ पर आपको राशन कार्ड नंबर यहाँ पर देखने को मिल जाता है।
अब यहाँ पर आपके राशन कार्ड के साथ कितने सदस्य ऐड हैं वो शो नहीं होते हैं, आपके राशन कार्ड की फुल डिटेल्स ओपन नहीं होती। उसके लिए आपको राशन कार्ड नंबर डालना होगा। राशन कार्ड नंबर डालने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आपको अभी जो है इस राशन कार्ड नंबर को लिख लेना है। राशन कार्ड नंबर लिख लेने के बाद अब आपको बैक आना है इसी ऐप में। यहाँ पर बैक आएंगे, आप अपने राशन कार्ड की फुल डिटेल्स चेक करने के लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और जो भी राशन कार्ड नंबर आपको अभी मिला था उसे आपको यहाँ पर इंटर राशन कार्ड नंबर में डाल लेना है। आपको अपना राशन कार्ड नंबर यहाँ पर डाल लेने के बाद अब सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अपना राशन कार्ड नंबर डालकर यहाँ पर सबमिट करेंगे, आपके राशन कार्ड की फुल डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपके कार्ड मेंबर जो भी आपके राशन कार्ड के साथ मेंबर हैं उनकी संख्या यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और इधर उनके नाम देखने को मिल जाएंगे, कितने सदस्य आपके राशन कार्ड के साथ ऐड हैं। तो इस तरह से आप अपने राशन कार्ड की फुल डिटेल्स चेक कर सकते हैं मोबाइल से। दोस्तों, अगर आपका राशन कार्ड बन चुका है तो आप किसी भी नज़दीकी जनसेवा केंद्र पर जाकर अपना राशन कार्ड प्रिंट आउट करा सकते हैं। उसके बाद राशन शॉप पर अपना राशन प्राप्त कर सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप पता कर पाए होंगे कि आपका राशन कार्ड बना है या नहीं। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और।